नमस्का दोस्ता आप सावीको टेक्नों जानी इन्फो कॉम के एक नए वीडियो में स्वागा थे दोस्तो जैसे मैंने आपको पहले प्रोमिस कर चुका हो कि हर रोज मैं जियो गीगाफाइबर का एक नए अपडेट आपको देने वाला हूँ हर रोज जो मैं आपको नए वीडियो देने वाला हूँ उसमें जियो गीगाफाइबर का कुछ ना कुछ अपडेट आपको मिलेगी ओके तो एहीं पर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रिलांस जियो गीगाफाइबर के खर्च के बारे में कितना पैसा आपको इंवेस्ट करना पड़ेगा Relance Geo Gigafiber का connection पाने के लिए और उसके बाद आपको कितना पैसा खर्च करना पड़ेगा उसको continue करने के लिए मतलब जो monthly rental होने वाला है वो क्या होने वाला है और connection लेने के लिए आपको कितना पैसा खर्च करना पड़ेगा और connection चलाने के लिए आपको कितना पैसा खर्च होगा सब कुछ details में बात करेंगे वीडियो अगर informative हुआ अच्छा लगा तो like कर देना, share कर देना अपने दोस्तों के साथ नए हो channel के उपर तो channel को subscribe कर लेना क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसे ही मज़ेदार ऐसे informative वीडियो रोजा ना लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों जैसे हीं पर बता रहा था Relance Geo Gigafiber अगले 12th August को Relance के AGM में Annual General Meeting में लाँच होने वाला है और वहीं पर सबसे पहले आपको बता दो Relance Geo Gigafiber एक साथ Broadband Connection और TV Connection लाँच करने वाला है तो एहीं पर आपको दो-दो Connection मिलने वाला है Relance Geo के तरफ से जहां पर आपको Internet Connection दिया जाएगा और TV Connection दिया जाएगा Internet Connection का नाम रखा गया है Geo Gigafiber और जो TV दिया जाएगा उसका नाम रखा गया है Giga TV Connection प्रोवाइट करेगा और पूरा 100% जो Connection होगा वह फाइवर के ध्रू होने वाला है कोई भी Coaxial Kevil कोई भी RJ45 बाला केविल आपको नहीं मिलने वाला है कोई भी Media Converter या फिर दूसरा कोई भी डिवाइस नहीं यूज़ करने वाला है प्रोवाइबर के लिए आपको 4500 रुपीज देना परेगा लेकिन यहीं पर एक Official Confirmation मुझे मिला है यह जो Official Confirmation है यह मुझे Jio.com के साइट से मिला है यह जो Information मैं आपको देने वाला हूँ एक किसी YouTube चैनल ने भी आपको यह नहीं पता है या फिर कोई भी इस मीडिया के उपर भी आपको नहीं मिला है इसके पहले तो आपको यहीं पर मैं स्किन शॉट दिखा था हूँ आप यहीं पर देख पाएंगे जो यह Official साइड जियो.com यहीं पर आपको इस क्लियरली लिखा गया है कि जियो गीगा फाइवर कनिक्शन के लिए आपको देना परेगा पस 2,500 रुपीस मैंने एक पिजले वीडियो बनाया था कुछ दिन पहले जहां पर आपको बताया था आप सभी लोगों को मैंने बताया था कि जो गीगा फाइवर कनिक्शन के लिए आपको 4,500 रुपीस और 2,500 रुपीस दो कनिक्शन दिया जा रहा है लेकिन वहीं पर कुछ चेंजेस किया गया है जो के दोवारा ये छुपा रुस्तम निकला है जिवाई पर लुक का छुपी में ये चेंजेस किया है जहां पर क्लि दिया जाएगा उसका प्राइस साइल यहीं पर 1,000 रुपीस में आपको फास्ट करिक्शन दिया जाएगा जहां पर आपको सिंगल बेंड रूटर प्रोवाइट किया जाएगा और जो डुएल बेंड रूटर अगर आपको लेना है तो आपको 2,500 रुपीस देना परेगा यहीं पर क्लियरली मेंचेर है मैं कोई बना के नहीं बोल रहा हूँ आपको एक स्किन शॉट दिखा रहा हूँ देख लिजिए धियान से 2,500 रुपीस दिया गया है बस आपको 2,500 रुपीस देना है एक कनेक्सन लेने के लिए और आपको मिले गी डुएल बंड वाइअ राउटर और टिवी का कनेक्सन जी दोस्तों यहीं पर टिवी का कनेक्सन फ्री में मिलने वाला है आपको टिवी के लिए कि आपको कोई भी पैसा देना नहीं पड़ेगा लेकिन एहीं पर एक catch रखा गया है साइद अभी तक Geo Gigafiber लॉंच नहीं हुआ है इसलिए comment करना ठीक नहीं होगा लेकिन साइद एक catch रहेगा कि जो TV देखने के लिए जो setup box लेना पड़ेगा वो कहां से मिलेगा उसका 2500 रुपीज में Geo Gigafiber का broadband connection मिलेगी और अगर आप चाहते कि TV connection तो वहीं पर साइद आपको सेम 2500 रुपीज एक्ष्टा देना पड़े तो अगर आपको broadband connection और TV connection एक साथ चाहिए तो आपको कितना पैसा देना पड़ेगा धाई हज़र और धाई हज़र 5000 नहीं दोस्तो आपको हीं पर combo back मिलेगा चियो के दोवरा अगर आप दोनों connection चाहते तो आपको हीं पर थोरा कम पैसा देना पड़ सकता है साइद ये जो पैसा ये जो price होने वाला है दोनों connection के लिए वो 4500 रुपीज ये हो सकता है 4500 रुप धादू अभी तक मैंने जो भी information बताया जो भी पैसे का information बताया वो एक security deposit है मतलब अगर आप कभी भी आपका मन हुआ कि Relance Yo Giga Fiber आपसे जादा पैसा ले रहा है उसके कम पैसे में जादा अच्छा facility किसी और company में है और आप जाना चाहते उस company में तो आप Relance Yo Giga Fiber को कह सकत कि आप अपने device को लेके जाए और मैंने जो पैसा दिया था वो बापस दे दीजिए तो Relance Yo आपको पैसा बापस करतेगा कोई ऐसा बात नहीं है कि नहीं करेगा क्योंकि यह जो पैसा जो आपसे लिया जा रहा है यह बस एक security deposit है तो यह पैसा आपको कैसे मिलेगी वो तो ज यह तो गया कि आपको connection लेने में कितना पैसा कर्च होगा अब monthly rental monthly rental में आपको ही पर फॉस्त तीन महीना फ्री में मिलेगी welcome offer और आपको मालूम है जियो जब mobile phone launch किया था mobile sim launch किया था उस वक्त आपको 6 महीने 6 महीने आपको फ्री में दिया गया था जियो के दौरा तो इस ब अब आपको यह थी महीना थी महीना आप तो आपको फ्री में मिलेगी तीन महीने बाद आपको ब्रॉडमान के लिए 499 रुपीज का प्लान रहने वाला है जो कि स्टार्टिंग प्लान होगा स्टार्टिंग प्लान होगा जहां पर आपको 50 MBPS का बैंड़ीथ मिलेगी 100 GB का अब यह थी मिलने वाला है आपको 28 दिन का वैलीटी मिलेगी और 499 रुपीज में 50 MBPS के बैंडवीथ के साथ 100 GB यूजेज मिलेगी उसके बाद जो है बैंडवीथ 1 MBPS हो जाएगा ठीक है उसके उपर का जो प्लान है अभी तब मुझे नहीं पता है आप उपर आई बटन प प्लान का नाम दिया गया थै वो था ट्रिपल प्लान वो वीडियो देख सकते है जहाँ पर मैंने डिटल्स में बताया है उसके बाद तिवी बादे में बताते प्लान में आपको मन्त ली 200 और क्शाष्ञट्ख का 400 रुपाई का 200 रुपाई में आपको normal standard definition HD channel मिलेगी और 400 रुपीज में आपको 4K and HD, 4K and high definition channel आपको मिलेगी, तो आपको मैंने पताया gigafiber का connection लेने में कितना पाइसा खर्च होगा, फिर आपको बताया कितना monthly rental देना परेगा, फिर आपको बताया TV के लिए कितना खर्च हो का, फिर TV का monthly rental क्या होने वाला है, आपको मैं पूरा details बता चुका हूँ, कुछ और जान करें लेना हूँ, नीचे comment section पर आप मुझ से पूच सकते, वीडियो इंफरमेटी हुआ, अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, WhatsApp and Facebook के ऊपर, औ और नए हो चैनल के ऊपर, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, तो दोस्तों मिलते अगले वीडियो में एक नए आपडेट के साथ, तब तक के लिए, Be Healthy, Be Happy, Take Care, बाब बाई